मुझे यह बहुत बसांद है यार इसमें अगर आपने थोड़ा सा गोश्ट डाला हो लेंगे इसमें देखते हैं किया सब्सक्राइब करता हूं सब लोग ठीक होंगे मैंने कोई मुझे दोया कुछ नहीं किया अभी उठा था मेरी कुछ नहीं बहुत रहा था एक्चली मैंने इस मन्थ में थोड़ी सी शॉपिंग की थी ऑनलाइन तो मैं चाह रहा था कि मैं आपके साथ कुछ एक्सपीरियंश करों जिसमें आपको थोड़ा सा पता चल जाए पाकिस्टानी फूड जो होती है आपके नहीं बेला सकते हमें कितनी किदार में लाने चाहिए ठाके नहीं हमें यह हमें कितनी सपी मिल सकती है या मैंगी मिलेंगी तो चले आज की वीडियो को शुरू करते हैं और यार वाकई आज कल मेरी वीडियो काफी मतलब एक वीक में दो तीन वीडियो आ रही है आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया बहुत प्यार दे रहे हो आप लोग आपकी स्पोर्ट का और वीडियो के एंड तक आपने जरूर देखना है आपने इसको थोड़ा सा मैंने सोचा कि आपको roughly estimate देदू कि भाई असल में यह चीजे हमने यहां मिलती है तो कितनी expensive है तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं और unboxing start करते हैं कि मैंने कौन-कौन सा समाल लिया है और उस चांप बाते हैं कि जुददफेलि डाशा यह तो यह सब्रूंत करियो और जयाने क्रेट सायाम पां》 पाकिसानि और और यह मुझे मिला है 55 यूं का मिला है लिए मुझे आपने पाकिसानी रुपीज के साथ इसको multiply कर लेना है कि कितने बंदे हैं और पर केजी आपको कितने पढ़ रहे हैं यह मुझे 55 का मिला है यह एक पैक और इसमें डाय केजी चावल है लेकिन चावल अच्छे होते हैं यह मतलब लंबे बनते हैं और इसके बाद मुझे एक मैंने ओडर किया था जनाब ओ यह तो म पाकिसान में 50 रुपया का मिल जाता है दो और यहां पर मुझे 14 का मिला है आप खुद ही इसका डिफरेंस कर लें मैं इसे यह कह रहा हूं कि यह डबे ज्यादा से ज्यादा लेके हैं डबे मिलकुल नाल हैं आप इसको खोलके ऐसे जो इसके अंदर पैकिट होता है ना वह है ठीक है जतने जर्दा ला सकती हूं कि यह खराम नहीं होने वाला इसकी एक्सपैरी डेट तकरीबन दो साल होती है दो साल आप चिल करके खाओगे तो यह मुझे 14 का मिला है अभी 50 ग्रैम होता है इसके अंदर तो पाकिसानी के आप जबर जरब दे लें यह तकरीबने 1000 से पाकिसानी फूर्स हाथ में लेके आप अच्छा तो आगे हम देखते हैं कि यह वाला डबा खोलते हैं इस चेक करते हैं कि हमारे पास्ट क्या है यह मुझे लगड़ा है कि मेरी रेड़ वाली मिर्ची है ओके सर खुल गया जी सर जी तो यह है जी हमारी चिली पाउडर आपको पता है यह लाल मिर्च हम खानों में यूज करते हैं आप सब लोग जानते हैं कि थोड़ा से स्पैसी चलता है हमारा जारी बात है तो यह मुझे मिला था 14 आरेम बी का यह भी 14 आरेम का मिला है यह तकर 400 gram ठी किया मुझे नियुकर को कि πियाँ चैनल वाला भी 14 आरेमि लोग 1-6 ऑप इसमें प्ता क्यली क्या है हुआ है और यह उल्सक्तिक इम्ज़ार चाती है यह ज़ू हमसला हम पाकिसां से यह क्रोड़ा जाती है तो यहां पर यह बॉलादी आपकिमिख पाकिसांने कीती पड़ती है यार वो नहीं एफोर्ड कर सकते तो मैं फिर यह ले लेता होता हूं यह थोड़ी सी यह के जल्दी खतम हो जाती है ज्यादा यूज होती है लेकिन काम यह सही कर जाती है तो यह मुझे मिला है फोर्टीन का आप इसको बीस तरह तक्सीम कर सकते हैं अच्छा जी द की अबाउट 250 यह 200 ग्राम मुझे मिली है यह 7 अर्म बी की हल्दी है आपको जानती है खाने में यूज होती है तो यह भी मैं यूज करता हूं यहां पर यह मुझे यहां पर सलस्वी मिल जाती है तो अगर आपने लाने हैं पाकिसान से तो ले हैं लेकिन इसकी खुश्बू अबना रहा हूं बहुत जल्दी एक वीडियो आरी है इस पर हमने पाकिसानी जो खाने होते हैं यह चीजे होती है कोई भी चीजे होती है ना सबसीयां कैसे लेनी है ऑन-laiN-on-line सबसीयां कैसे लेनी है बहुत सथा तरीका अभी 2022 में नोने निकाला है नही आप निकाली है सबसी मिल जाती है तो मैं वह भी आपके साथ शेयर करूंगा जल्दी लेकिन इस वीडियो में अगली वीडियो में अच्छा आगे स्टार्ट करते हैं अच्छा जी तो आगे हमारे पास अन्बॉक्सी में आती है क्या और यह बहुत एक्स्पनसीव है यार यह ह मैंने बहुत प्संद है आप शायद जानते हूं यह होता है सफेद लोबिया यह यहां पर दो जैदा लोग इस खाते हैं बोजो नहीं जोता है रड़ लोगयो घॉत लंबे वाला लोगयो उसको बोलते ना लंबे वाला तो हम भी वेले वो खाते थे लेकिन मुझे यह बहुत बसान जाए यार इसमें अगर आपने थोड़ा सा गोश्ट डाला हो और इसको जारा खुशक रखके बनाया और साथ में दहीं वाला राइता हो ना तो क्या चसाती है इसकी खाने ली तो यह मुझे मिला है तकरीब अठारा का मिला तो इसलिए मैं कहा रहा हूं कि इस तरह की चीज़ें अपने साथ में रखें डालने हो गई लोबिया हो गया कुछ चीज़ें होंगी ताकि आप जब आओ ना यार तो अब देखो ना मैं यहां पर रह रहा हूं दो साल से मैं अठारा आरम भी दे सकता हूं ठीक है मेरे पास जौब्स है मेरे पास कोई source of income है लेकिन जब आप न्यों आओगे ना तब आपके लिए मुश्किल होगा तो तभी इसलिए मैं बार बार ऐसी वीडियो भी बना रहा हूं रफ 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 वीडियो भी बना रहा हूं ताकि आपको पता चलते है ठीक है अच्छा आगे एक मैं मैंने कुछ चीज़े और तपड़े भी मैंने कुछ किये थे order online तो उसमें से यह मैंने shirt online की थी यह हमें सस्ती बहुत सस्ती मिल जाती है shirts यहां पर अब इसकी quality चाहिए कहती है कि यह मुझे यह सिर्फ चाहिए थी कि मैं पास कुछ shirts है ऐसी जिसके नीचे से पहनने वाली नहीं है मुझे फुल चाहिए थी यह यह आसी वाली तो यह ठीक है अभी यह मैंने मंगवाई थी अब इसको पैन रिच करूंगा बाकि ठीक लग रही गई है मुझे मज़ा आए इसमें से भी तो यह मुझे मिल लिए तकरीबन 20 RMB की ठीक है एक शर्ट 20 RMB को अगर हम तक्सीम करें तो जर्ब दें तो पाकिसानी 600 रुप एगी अच्छी शर्ट है ठीक है इसलिए मैं करूं कपड़े कम लेकिया हो यहां पर कपड़े अच्छी मिल जाते हैं और इसके बा चान दी है के मेरा सिंगर सिदु मुझा से वाला था उसके जाने के बाद तो मैंने सोचा कि कुछ अपने साथ में रखूं कि कुछ ना बुच्छ आसा होना कि यार उसको मेरे दिल के पास रहे तो बही तो वाई मैंने एक युनिफॉर्म इदर आपना ही होगा चाहिना की ए है खेल मी उसकी युनिफॉर्म मैंने ओडर की थी और यह चेक करें मूस 47 आपको बता है उसका गाना था एक 47 तो मुझे वह अच्छा लगता है उसका सॉंग बहुत प्यादा लगता था मूस 47 तो यह मैंने उस पर किया और इस पर यहां पर उसका एक लोगो मैंने आपको के लिए और तो कोई कहले के नहीं है बखियार मैं सोचता हूं कि हमें सब को जो भी हम सिंगर्ज होते हैं एक्टर्स होते हैं उससे कुछ ना कुछ सीखना चाहिए लेकिन वह बंदा था कि वह सब से अलग काम कर रहा था वह जो लिख रहा था वह तो मैंने उससे यह मुझे वह वह बेस्ट सिंगर मुझे बहुत पसंद था ठीक है तो अब तो वह नहीं रहा है इस दुनिया में लेकिन उसकी कुछ यादे तो हमारे साथ रह सकती है तो मुझे लगता है यह आप भी पसंद करोगे यह बाकी बहुत अच्छी स्टफ भी बहुत अच्छ है तो यह मैंने स्पेशली मोडिफाइ करवाई थी अपने लिए और मेरे बाई को भी मुझे कह रहे थे कि मुझे भी चाहिए तो मैंने अभी उसके लिए पहले मैंने खुद अपने लिए ताकि पदा चले कि इसका स्टफ कैसा है और यह बहुत अच्छा लग रहा है यह मुस 47 अब हम यही कुछ कर सकते हैं कुछ ऐसा होता कि हम उसको बचा सकते हैं चले चोड़े अब ज़्यदे हैं इमोशनल होने वाले की बात ऐसा है कि उसकी डेथ हुए अभी तकरीबं तकरीबं चार-पांच महिने तो हो चुके हैं लेकिन मैं सोचता हूं कि ऐसा कोई दिन को लेकिन आप ऐसा है कि हरोस बिद्र करता हैं कि उसको लेको उसकी बाते जो से पर समझ में आ रहे हैं डो क्या क्या लिखता रहा है सृभरा नहीं बहुफा है और नहीं जोब ऐसा कि अइस वडियोग छाथम मुते हैं कि हैक्फिक आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी माज़रत आज की थोड़ी से रफ वीडियो के लिए लेकिन ये भी आपके काम आने वाली वीडियो है इसको प्रॉपर देखना लाइक और शियर कर देना और सब्सक्राइब टू मैं चैनल थेंक यू सो मच गाइस बहुत जल्द मिल